जब से Aadhar authentication मैंडेटरी किया, किया है GST registration में, तब से एक क्वेरी सबके सामने आ रही है, बहुत ज़्यादा वो कमेंट्स भी आ रहे हैं कि क्या जिन्होंने पहले से जीएसटी नंबर ले रखा है उनको Aadhar authentication कराना पड़ेगा या नहीं कराना पड़ेगा। तो ये क्वेरी बहुत ज़्यादा आ रही है सब लोगों की तरफ से, इसलिए मुझे आज ये वीडियो आपके सामने लाना पड़ा ये क्लियर करने के लिए कि जिनका ऑलरेडी registration अप्रूव हो चुका है 21 अगस्त से पहले, जिनका ऑलरेडी जीएसटी नंबर आ चुका है 1 जुलाई 2017 से लेके 20 अगस्त तक जिनका नंबर आ चुका है, उनमें से किसी को भी Aadhar authentication कराने की जरूरत नहीं है। Aadhar authentication उनको नहीं करना है किसी भी हालत में। जो एप्लीकेशन 21 अगस्त से लगने वाली है उनको Aadhar authentication मैंडेटरी है, या जो एप्लीकेशन लगा तो पहले दी थी बट अभी तक अप्रूव नहीं है उनको भी Aadhar authentication कराना चाहिए। बट जिनका ऑलरेडी जीएसटी नंबर है उनको किसी भी हालत में Aadhar authentication की जरूरत नहीं है, ना ही उनके पास ऑप्शन आएगा Aadhar authentication करने का और ना ही उनको कराने की जरूरत नहीं है। आपके सामने ये नोटिफिकेशन भी खुला हुआ है, नोटिफिकेशन नंबर 62 जो कि 20 अगस्त को आया था। इस नोटिफिकेशन ने टोटल 6 अमेंडमेंट किए थे GST रूल्स में, जिसका पूरा वीडियो आपके साथ ऑलरेडी चैनल पे शेयर्ड है, आप आई बटन में जाके देख सकते हो या नीचे डिस्क्रिप्शन में भी उसकी लिंक आपको मिल जाएगी। इस पूरे नोटिफिकेशन में जो 6 अमेंडमेंट आए थे उनमें कहीं भी ये नहीं लिखा है कि जो पुराने जीएसटी नंबर है जिनके पास उनको Aadhar authentication करना है क्या, कहीं पे भी नहीं लिखा है। यही लिखा है कि 21 अगस्त से ये एप्लीकेबल है और अब जो भी आप registration कराने जाओगे उनके लिए Aadhar authentication जरूरी है। मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा दोस्तों, Aadhar authentication के साथ ही आप आपका एप्लीकेशन फाइल करें। अगर आपको एरर आ रही है तो उन एरर का समाधान कैसे करना है, सॉल्यूशन कैसे करना है, इसका भी वीडियो आपको ऊपर आई बटन में मिलने वाला है और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको उसकी लिंक मिल जाएगी कि किसका ईमेल आईडी अटैच होना चाहिए, कौन सा ईमेल आईडी यूज करना है, कौन सा फोन नंबर यूज करना है, क्या एरर आ रही है, उन एरर का क्या क्या सॉल्यूशन है, वो सारी बातें नीचे आई, नीचे डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में वीडियो में डिस्कस कर रखा है। अगेन मैं क्लियर कर रहा हूं, अगर आपके पास पहले से जीएसटी नंबर है तो आपको बिल्कुल भी जरूरत नहीं है Aadhar authentication कराने की। इसकी, इसी के साथ मैं ये वीडियो यहाँ पे साइन ऑफ कर सकता, करता हूँ। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज Subscribe करें, लाइक करें और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।